आज है 17 अगस्ट 2024 दिन शनिवार वेल्कम बैक टू क्लीन न्यूज यूपी चलिए देखते हैं उत्तरप्रदेश की 25 फटाफट बड़ी खबरों को स्यम योगी की मौजूदगी में मिलेंगे सतर हजार से जादा रोजगार के अफसर अम्बेटकर नगर और आयोध्या में लगेगा मेला उत्तरप्रदेश में कोशल विकास मिशन के दोरा आज 17 और 18 अगस्ट कुक्रम शाँ अम्बेटकर नगर और आयोध्या में वरत रोजगार मेले का आयोजन किया जा रहा है जिसमें करीब देर सो प्रतिश्चित कंपनी सत्तर हजार से जादा रोजगार के अफसर प्रदान करने जा रही है मेहत्कूल बात ये भी है कि रोजगार मेले का शभारम मुख्यमंत्री योगिया दितिनाथ के दौरा किया जाएगा कि रोजगार मेला अप्तपरदेश कोशल विकास मिशन राजकिय और दोगित प्रशिक्षन स्तंस्थान वप्रशिक्षन और सेवा यूजन निदेश शाले और MSME विभाग के तत्वावधान में आयूजित हो रहा है गाजयबाद से सीधे कानपुर के लिए भर सकेंगे फर्राटी National Highway Authority आप इंडिया ब गाज़बाद से सीधे कानपुर तक पर्राटे भरने की तैयारी शुरू करदी दरसल, NHAI घाजबाद चौकानपुर एक्स्प्रेस वे प्रोजेक्ठ पर काम कर रहा है NHI का अलीगरखंड इस एक्सप्रस वे के डीटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट तयार कर रहा है इस प्रोजेक्ट को ग्रीन फील्ड का नाम दिया गया है प्रस्तावित एक्सप्रस वे घाज़यबाद और हापूर को कनेक्ट करेगा और सीधे कानपुर्णिंग रूट पर ले जाकर मिला देगा पाचपा अधिकारियों के बल पर जीतना चाहती है यूपी उप चनाव अकलेश चनाव आयोग से करेंगे शकायव समाजबादी पाची प्रमुक अकलेश श्यादब ने कहा कि बीजेपी के लोग अधिकारियों के माध्यम से चनाव जीतना चाहते हैं इसलिए इसी हिसाब से अधिकारियों को हचाना अधिकारियों के पोस्टिंग करने का काम हो रहा है इसके शिकायत सपाचनाव आयोग से करेगी इसलिए अखिलेश ने ये बाद शुक्रवार को विरांगना अवंती भाई लोधी की प्रतिमा पर पुश्पांजली अर्पित करने के बाद पत्रकारों से कही उत्रप्रदेश सरकार का बड़ा फैसला होगा सबका फाइदा उत्रप्रदेश के मुक्यमंत्री योगी आदितनाथ ने बहुत बड़ा फैसला किया है उत्रप्रदेश के सीम योगी की इस फैसले को एतिहासिक फैसला कहा जा रहा है उत्रप्रदेश के सीम योगी ने इस बड़े फैसले की घोशना करते हुए कहा कि उत्तरप्रदेश को गरीब मुक्त प्रदेश बनाया जाएगा उत्तरप्रदेश के मुक्यमंत्री योगी आदितनात ने ये घोशना की उत्तरप्रदेश के रासानी लगनों में एक समारों को संबोदित करते हुए सियम योगी ने ये बड़ी घोशना की जीवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट से बड़ी खबर ग्रेट इनॉड़ा के जीवर में बन रही नॉड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट से जुड़ी हुई खबर है एयरपोर्ट का संचालन शुरू करने के लिए सबसे जादा जरूरी एयर ट्राफिक कंच्रोल टावर बन कर दयार हो गया है शुक्रवार को यह जान करी यमुना एक्स्प्रस्वी इंडस्ट्री डेवलप्मेंट अथोर्टी के मुख्यकारे पालक अधिकार डॉक्टर अरुन वीर सिंग ने दी सियो ने बताया कि यह ट्राफिक कंच्रोल टावर एयर पोर्ट अथोर्टी ऑप इंडिया को सौंपिया गया है ए ए आई जरूरी टेस्टिंग और डूसरी और चारिक टाई पूरी करके निर्मार कर रही कंपनी यमुना इंटरनेशनल एर पोर्ट लिमिटेड को अना पत्ती प्रमार पत्र सौंपेगा ग्रेटर नॉइडा के बाद अब गाज़यबाद भी बनेगा ग्रेचर डिली से सटी उत्त प्रदेश के दो बड़े जिली कौतम बुद्रनगर नॉइडा और घाज़यबाद का लगातार विकास हो रहा है नॉइडा के बाद ग्रेटर नॉइडा के स्थापना हुई और अब ग्रेटर नॉइडा फेस टू की तयारी है साथ गाजयबाद के एक्सपेंशन की भी तैयारी तेज हो गई है गाजयबाद विकास प्रादिकरण इस एक्सपेंशन प्लान को महानंदी पुरम के रूप में आकार दे रहा है अगले महीने से नॉइडा के बाद घजयबाद जिरे में भी ड्राइविंग लाइसेंस बनवाना महगा हो जाएगा वर्तमान में ये सिवा 1350 रुपे में उपलब्द है लेकिन नए सिस्टम के तहट इसके लिए 6000 रुपे का बुक्तान करना पड़ेगा इसके साथ ही कमर्शल वाहन चालकों के लिए ये शुल्क 10,000 रुपे होगा ये बड़ोतरी लोगों की जेब पर एक बड़ा बोज डालने वाली है जिसकी बचे से इसका विरोज शुरू को चुका है 79,000 शिक्षक भरती में बड़ा फैसला इलाबा थाई कोट की डबल बेंच ने 79,000 शिक्षक भरती में बड़ा फैसला सुनाते हुए पूरी मेरिट लिस्ट को ही रद कर दिया मामले में कोट ने सरकार को तीन महीने में नई मेरिट लिस्ट जारी करने का आदेश दिया जिसमें आरक्षन के नियमों और बेसिक शिक्षा नियम अवली का पालन किया गया है दिल्ली मेट्रो गिरापर NCRTC सरकाली से लेकर नेजी कंपनीज के नाम से जाने जाएंगे रैपिड रेल के स्टेशन भारत के पहले रीजनल रैपिड ट्रांजिट सिस्टम चलाने वाली कंपनी NCR ट्रांसपोर्ट कॉर्पोरेशन भी एक मामले में डिल्ली मेट्रो की रहा पर चल पड़ी जी हाँ इसने भी अपने दिल्ली गाज़ेबाद मेरेट आर आर टीस कॉरिडोर के कुछ स्टेशन की ब्रैंटिंग के अधिकार कंपनीज को देगी इसके लिए NCRTC ने टेंडर निकाला है नॉड़ा एरपोर्ट का रन्वे बन कर तयार अगले महीने शुरू होगा हवाई जाज उडाने का ट्रायर जीवर में बन रही नॉड़ा इंटरनेशनल एरपोर्ट के पहले रन्वे का निर्मान कारे पूरा हो चुका है अब इस रन्वे पर विमान उतारने के दिशा में ये बड़ा ख़दम बढ़ाया जा रहा है या मुनाप राधिकरन के अफसरों ने बताया कि 60 मीटर चौड़ा और 2900 मीटर लंबा ये रन्वे देश का सबसे बड़ा रन्वे है जो अत्याधूनिक टक्नीक से तयार किया गया है ग्रेनों के लिए गुड नियूज आमरिपाली में फसे 14000 बायर्स को नए साल पर मिलेगा घर ग्रेनोंड़ा के आमरिपाली के प्रोजेक्स में फसे बायर्स के लिए अगले चार महीने में नेशनल बिल्टिंग कंस्ट्रक्शन कॉर्पोरेशन 14000 फ्लैट और तयार कर देगी NBCC से मिले जानकारी के मताबिक 14000 फ्लैट का काम अंतिम चरण में है काफी फ्लैटन में से पूरी तरह से तयार हो गए है तो कुछ में फिनिशिंग वा पेंट आदी का काम चल रहा है इसी साल 31 दिसम्बर तक यारी नए साल के मौके पर ये फ्लैट तयार करके NBCC कोट रिसीवर को सौप देगी UP में उक्चनाओ से पहले यादब मुस्लिम कर्मचारियों पर राच चुनाओ आयोप पहुची सपा UP में 2027 में होने वाले विदानसब़ चुनाओ से पहले हो रहे उक्चनाओ को लेकर समाजवादी पाटी और भाजपा के बीच रस्ता कर्शी पढ़ गई बले ही उक्चनाओ का भी ऐलान ना हुआ हो लेकिन इसे लेकर आरोप प्रत्यारोप का दौर तेज हो गया समाजवादी पाटी ने भाजपा पर बड़ा आरोप लगाया है सपाने उक्चनाओ वाले इलाकों में यादब और मुसल्मान वियलो और सुपर्वाइजर्स को हटाने का आरोप लगाया रेल्वे के वरकर क्लास में मैन पावर के नहीं पड़ेगी कमी सिग्नलिंग और कवच पर MMMUT शुरू करेगा कोर्स मदन मुहन माल विये प्राद्रगी की विश्विद्याले जल्द ही रेल्वे सिग्नलिंग इंजिनिरिंग और ATP कवच पर कोर्स शुरू करेगा इसे रेल्वे के इंजिनिरिंग से संबंदित कोर्स यहां के विद्यार्थी कर सकेंगे बार्टे रिल्वे, सिग्नल इंजिनिरिंग और दूरसन चार संस्थार सिकंदराबाद के सहीोग से ये शुरू होगा बढ़ने लगा गंगा यमुना का जलिस्तर निचले इलाके में अलार गंगा यमुना का जलिस्तर एक बार फिर से तेजी से बढ़ने लगा है प्रशासन निचले इलाकों में अलर्ट जारी कर दिया जिससे लोग सुरक्षित हो सकें पिछले 24 गंटों की अगर बात करें तो नैली में यमुना का जलिस्तर एक यावन सेंटी मीटर बढ़ गया कल सुबह 89.40 मीटर जलिस्तर रिकॉर्ड किया गया जबकि छटनाग में गंगा का जलिस्तर 78.70 मीटर जलिस्तर रिकॉर्ड किया गया गुरवार सुबह 8 बजे के तुलना में शुक्रवार सुबह 8 बजे जलिस्तर में 27 सेंटी मीटर की बढ़ोतरी दर्श की गई ताज महल में जलाविशेक और दुगदाविशेक की आची का पर अप सुनवाई 27 को एक बार फिर से ताज महल या तेजू महाले का विवाद दर्मा गया है जिसमें प्रतिवादी भारतिया पुरातत्व सर्वेक्षन के अधिक्षा पुरातत्व विद डॉक्टर राजकुमार पटेल की अधिवक्ता विवेक कुमार अदालत में पेश हुई उन्होंने नोटिस का जवाब देने के लिए कोर्ट से समय मांगा पहले हाओ पहले पाओ गाज़िःबाद में घर करीदने का सपना होगा पूरा जीडिये ने लॉंच की 9748 फ्लैट्स की योजना गाज़िःबाद विकास पाधिकरन ने 78 वी 1700 दिऊस 173 के अफ्सर पर 1748 फ्लैट्स की योजना लॉंच की है इसके अलावा गाज़ेबाद विकास प्रादिकरन जीडिये के दोरा 103 विफसाइक संपत्ती और खाले भूकंडो को लेकर भी योजनाल लॉंच की गाई जिसके लिए कर सोल आगस को शुरू हुआ और ये 15 सितंबर 2024 तकावेदन कर सकते हैं दिली से अलिगर पहुची वंदे भारत ट्रेन ठहराओ पर हुआ बविस्वागत खुशी से जूमे यात्री दिली आयोध्या वंदे भारत एक्स्प्रेस ट्रेन के अलिगर डिल्वे स्टेशन पर ठहराओ को रेल्वे बोर्ड ने मनजूरी दी अलीगर्ड इस्टेशन के प्रैटपॉर्म नमबर दो पर सोला अगस को ट्रेन का ठहरा हुआ अब अलीगर्ड के यात्रियों की आयोध्या में भगवान शीराम के दर्शनों की मुराद पूरी हो सकेगी राजपाल आनन्दी बेन ने की आरोग्य मैं सुख मैं समरद मैं वर्शान्ती मैं जीवन की कामना उद्रप्रदेश की राजपाल आनन्दी बेन पठेल की प्रेड़ना से राजभवन में सामोही के रुद्राभी शेक कारिक्रम संपन्न हुआ कारिक्रम में राजिपाल आनन्दी बेन पटेल के अलावा राजभवन के अधिकारी कर्मशारियों ने प्रतिभाग कर अनुष्ठान संपन्द कर आया दिवादी देव महादेव कुबेल पत्र कमल पुष्प दुरुवा अने काने कुजान सामगरी अर्पित कर गौध दुगद और जल से रुदरावी शेख किया गया रुदरावी शेख के बाद राजपाल ने वैदिक मंतरो चार के बीच हवनवा आर्थी की अपने सिंबल पर दो सीटों पर उप्चनाओ लड़ेगी निशाद पार्टी एंडिये में सीट बटवारे से पहले क्याबिनेट मंतरी संजय निशाद का एलान यूपी में 2027 में होने वाले विदान सबचनाओ का सेमी फाइनल माने जा रहे उप्चनाओ में सीटों के बचवारे पर एंजिये में शामिल निशाद पार्टी ने एक तरफा घुशना कर दी योगी सरकार में मंतरी संजर निशाद ने 10 में से 2 सीटों पर अपने चनाओ चिन फर लड़ने का एलान कर दिया पार्टी के सापना दिवस पर आयो जित समारों में सेक्डों का रिकर्टाओं और नेताओं के सामने किये गए हैलान को दबाव की राजनी तीम माना जा रहा है अब इना टिकेट ट्रेन में यात्रा नहीं कर सकते जी आर पी आर पी अप जवान डेलवे ने नियमों में किया बदलाव भाते रेलवे अपनी सिवाओं को लगातार सुधार रहा है यात्रियों के अनभवों को बढ़ाने के लिए रेलवे लगातार काम कर रहा है इस इक्रम में रेल मंत्राले ने जब जी आर पी और आर पी अप जवानों के ट्रेन यात्रा के लियमों को भी बदल दिया अब जवानों को रेल यात्रा के दौरान टिकेट खरीदना अने वारे होगा नभवे सालबाद रक्षा बंदन पर बन रहेे चार अद्बुच संयोग बाई बेहन का रिष्टा होगा मजबूट रक्षाबंदन पर इस बार करीब 90 साल बार चार शुब महा संयोग बन रहे हैं ग्रह नक्षत्रों का या अद्बुत संयोग भाई बहन के रिष्टे को और मजबूत करेगा शजापुर के श्री रुद्रबाला जी धाम के पुजारी पंडेत काना कृष्ण शुकल ने बताया कि महावीर पंचांग के अनुसार 19 अगस को रक्षाबंदन का पर्व मनाया जाएगा इस बार रक्षाबंदन के दिन चार अद्बुत संयोग बन रहे हैं रक्षाबंदन के दिन सरवार्थ सिद्ध योग, रवी योग, शोभन योग और शवन नक्षत्र का महा संयोग बन रहा है इस रोने कर दिखाया कमाल लॉंच किया SSLV मिशन का अन्तिम रॉकेट बार्टी अंत्रिक्ष अनुसंदान संगटन ने आंदरप्रदेश के श्रीहरी कोटा इस्तित सतीज धवन अंत्रिक्ष केंदर से SSLV D3 EOS 8 विशन का तीसरा और अंतिम रॉकेट सफलता पूरवक लॉंच कर दिया SSLV D3 ने EOS 8 को कक्षा में सटी ग्रूप से स्थापित किया इस रॉक के लिए ये एक बड़ी सफलता है उब्रे को सफलता पूरवक लॉंच करने के बाद अन्त्रिक्ष एजनसी के प्रमुक S.O.M.N.A.T. ने SSLV के विकास कारे के पुरा होने की खुश्रा की ऑनलाइन कैप ड्राइवर ने की हरताल किराया बढ़ाने की है मा राजानी लखनों में ऑनलाइन कैप एससीशन ने एक दिन की हरताल का वहन किया था जिसके कारण उला उबर इन ड्राइवर और रैपिटो सेवाएं कल नहीं दी कर्मचारियों ने कैप कंपनी से 20 रुपे प्रती किलो मीटर रेट बढ़ाने की मांगी इसको लेकर लगनों के ब्रंदावन में बड़ी संख्या में ड्राइवर्स ने अपने वाहन खड़े कर दिए सियम योगी ने प्रदेश वासियों को दिया कास तोफा योध्या गोरकपुर प्रियागराज वारानसी को बनाएंगे सोलर सिटी उत्रप्रदेश के मुख्यमंत्र योगी आदे तिनात ने शुकरवार को कहा कि हमारी सरकार अयोध्या प्रियाग राजवारानसी गोरकपुर को सोलर सिटी के रूप में विक्सित कर रही है उन्होंने कहा कि यूपी देश में रिन्यूएबल एनरजी का बड़ा केंद्र बन सकता है बुंदेलखंड और विंदे में सौरोजा के उत्पादन की सबसे अधे संभाव नाई है दो नदियों के जुड़ने से यूपी एंपी के तेरा जिलों की चमकेगी किसमाट सीम योगी के आदेश पर प्रोजेक्ट पर काम शुरू दो नदियों के जुड़ने से कभी जल संकट का सामना करने वाले बुंदेलखंड की तस्वीर आट साल में बदल जाएगी विशेत्र में सिचाई और पेजल के संकट का स्थाई समाधान करने के लिए केन बेतवा पर योजना को समय से पूरा करने के लिए योगी सरकार विशेश प्रयास कर रही है इस प्रोजेक्ट से अब उत्तर प्रदेश का हमीरपुर जिला भी चुड़ जाएगा मुख्यमंत्री योग्या दितनात के आदेश के बाद प्रोजेक्ट में हमीरपुर को भी शामल करने की योजना पर काम शुरू हो गया है तो यह थी आज की 25 फटाफट बड़ी खबरे अगर आपको न्यूस पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर सर्म करें हन्यवार